I got a bottle of Patron and some lights off. Two red devil looking eyeballs, and I finna turn up when the night falls.
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके ही चैनल में और मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Gaadi Start. और आज की इस वीडियो में हम BMW M1000RR और Yamaha R1M को डिटेल में कंपेयर करने वाले हैं। और आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि इन दोनों बाइक्स में से कौन सी सुपर बाइक सबसे ज्यादा पावरफुल है। तो ये वाली वीडियो गाइस काफी ज्यादा मजेदार होने वाली है। और गाइस अगर आप अभी तक इस चैनल के ऊपर नए हैं और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। तो चले गाइस अब बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो यहाँ पर हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इन दोनों ही बाइक्स की लुक से। तो यहाँ पर आपको BMW M1000RR की फ्रंट से लुक कुछ इस तरह की देखने को मिलती है। और वहीं अगर बात करें Yamaha R1M से, तो यहाँ पर आपको R1M की लुक फ्रंट से कुछ इस तरह की देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पर फ्रंट से दोनों में से कौन सी बाइक की लुक सबसे ज्यादा आपको बढ़िया लगी, ये आपको हमें प्लीज कमेंट करके बताना है। वहीं गाइस अगर बात करें इन दोनों ही बाइक्स के रेयर से, तो यहाँ पर आपको इन दोनों ही बाइक की रेयर से लुक कुछ इस तरह की देखने को मिल जाती है। यहाँ पर अगर बात करें BMW M1000RR के इंजन की, तो आपको उस बाइक में 999 cc inline 4 cylinder 4 valve liquid cooled engine देखने को मिल जाता है। और ये जो इंजन है वो प्रोड्यूस करता है 212 bhp की मैक्सिमम पावर, वो भी 14,500 आरपीएम पर। और यहाँ पर आपको उस बाइक से 113 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिल जाता है, वो भी 11,000 आरपीएम पर। और यहाँ पर BMW M1000RR का जो कर्व वेट है वो है 192 केजी का। और यहाँ पर आपको उस बाइक के अंदर 6 स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिल जाता है। वहीं गाइस अगर बात करें Yamaha R1M के बारे में, तो यहाँ पर आपको उस बाइक में 998 cc inline 4 cylinder 4 valve liquid cooled engine देखने को मिलता है। और ये जो इंजन है वो 200 bhp की मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है, वो भी 13,300 आरपीएम पर। और ये जो बाइक है वो प्रोड्यूस करती है 112.4 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क, वो भी 11,300 आरपीएम पर। यहाँ पर इस बाइक का 204 केजी का कर्व वेट आपको देखने को मिलता है। और इसके अलावा आपको उस बाइक के अंदर 6 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर गाइस अगर बात करें BMW 1000RR की टॉप स्पीड की, तो गाइस कंपनी क्लेम करती है कि ये जो बाइक है वो 305 किलोमीटर पर आवर के आसपास की मैक्सिमम टॉप स्पीड को टच कर लेगी। वहीं गाइस अगर बात करें इस बाइक की फ्यूल कंजप्शन के बारे में तो ये जो बाइक है वो 100 किलोमीटर चलने के बाद 6.5 लीटर का फ्यूल जो है वो कंज्यूम करती है। वहीं गाइस अगर बात करें yamaha r1m के बारे में तो इस बाइक की भी टॉप स्पीड 300 किलोमीटर पर आवर के आसपास है। वहीं अगर बात करें इस बाइक की फ्यूल कंजप्शन के बारे में तो 100 किलोमीटर चलने के बाद ये जो बाइक है वो 5.5 लीटर का फ्यूल कंज्यूम करती है। तो यहाँ पर अगर कंपेयर किया जाए इन दोनों बाइक्स को तो यहाँ पर BMW M1000RR में जो पावर है वो थोड़ी सी ज़्यादा है। अगर इसको कंपेयर किया जाए yamaha r1m से। बात करें इन दोनों ही बाइक्स के फ्रेम और सस्पेंशन के बारे में तो यहाँ पर आपको BMW 1000RR का जो फ्रेम है, उसका जो डिज़ाइन है, वो आपको देखने को मिलता है पैरामीटर फ्रेम डिज़ाइन के ऊपर। और यहाँ पर आपको उस बाइक के फ्रंट में adjustable upside down telescopic fork suspension देखने को मिलते हैं। और वहीं अगर बात करें इस बाइक के रेयर से तो यहाँ पर आपको उस बाइक के रेयर में aluminium swing arm adjustable monoshock suspension देखने को मिलते हैं। और वहीं गाइस अगर बात करें yamaha r1m के बारे में तो यहाँ पर इस बाइक का जो फ्रेम है वो बेस्ड है पैरामीटर फ्रेम डिज़ाइन के ऊपर। और यहाँ पर आपको उस बाइक के फ्रंट में देखने को मिल जाते हैं electronic semi active upside down telescopic fork suspension और आपको उस बाइक के रेयर में देखने को मिल जाते हैं aluminium swing arm adjustable monoshock suspension. वहीं गाइस अगर बात करें इस बाइक के टायर और ब्रेक सेटअप के बारे में तो इन दोनों बाइक्स में जो टायर और ब्रेक सेटअप का मैकेनिज्म है वो गाइस सेम ही है। हाँ बट यहाँ पर जो ब्रेक्स और टायर बनाने वाली कंपनी है वो आपको अलग अलग देखने को मिलती है। यहाँ पर गाइस अगर बात करें इन दोनों ही बाइक्स के टायर सेटअप के बारे में तो यहाँ पर आपको इन दोनों ही बाइक्स में फ्रंट में देखने को मिलता है 120 mm सेक्शन का टायर और यहाँ पर रेयर में आपको इन दोनों ही बाइक्स में देखने को मिलता है 200 mm सेक्शन का टायर। इसके अलावा आपको उस बाइक के फ्रंट और रेयर में 17 इंच के व्हील देखने को मिल जाते हैं। वहीं गाइस अगर बात करें इन दोनों ही बाइक्स के ब्रेक सेटअप के बारे में तो यहाँ पर आपको इन दोनों ही बाइक्स के फ्रंट में देखने को मिलता है 320 mm की ड्यूल डिस्क ब्रेक। वहीं अगर बात करें रेयर ब्रेक्स के बारे में तो आपको इन दोनों ही बाइक्स के रेयर में 220 mm की रेयर में सिंगल डिस्क ब्रेक देखने को मिलती है। इसके अलावा गाइस आपको इन दोनों ही बाइक्स में अलग अलग राइडिंग मोड्स देखने को मिलते हैं और साथ ही साथ इन दोनों ही बाइक्स में आपको अलग अलग ब्रेकिंग मोड्स भी देखने को मिल जाते हैं। और अगर बात करें इन दोनों ही बाइक्स के डायमेंशन के बारे में तो जो भी इन दोनों बाइक्स के डायमेंशन में फ़र्क है, वो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर अभी देख रहे होंगे। बात करें इन दोनों ही बाइक्स के कॉमन फीचर के बारे में तो आपको इन दोनों ही बाइक्स में ABS braking, slipper clutch, traction control, USD fork suspension, ride by wire, quick shifter, IMU sensor, launch control, wheelie and engine brake control और ऐसे गाइस आपको ढेरों सारे कॉमन फीचर इन दोनों ही बाइक्स में देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर आपको BMW M1000RR में 6.5 इंच का फुली टीएफटी कंसोल देखने को मिलता है। वहीं अगर बात करें Yamaha R1M के बारे में तो आपको उस बाइक में 4.2 इंच का फुली टीएफटी कंसोल देखने को मिलता है। इसके अलावा गाइस यहाँ पर आपको BMW 1000RR में एक प्लस पॉइंट देखने को मिलता है, वो ये है कि आपको BMW M1000RR में हिल स्टार्ट कंट्रोल देखने को मिलता है और ये वाला जो फीचर है वो Yamaha R1 में मिसिंग है। बाकी गाइस आपको इन दोनों ही बाइक्स में ढेरों सारे फीचर देखने को मिलते हैं। अगर मैं उन फीचर को एक्सप्लेन करने लगूं तो शायद ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाए। और गाइस अगर बात करें इन दोनों ही बाइक्स के प्राइस के बारे में तो यहाँ पर BMW M1000RR का जो एक्चुअल प्राइस है इंडिया के अंदर वो है 42 लैक्स और वहीं अगर बात करें r1m के बारे में तो यहाँ पर गाइस इंडिया के अंदर अभी r1m नहीं है। बट अगर इन फ्यूचर में लॉन्च होती है तो उस बाइक का जो एक्चुअल प्राइस है वो 35 लैक्स के आसपास का होने वाला है। और गाइस उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। और गाइस अगर आप कोई और बाइक्स का कंपेयर देखना चाहते हो तो गाइस आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हो। मैं आपके लिए तभी उस टॉपिक के ऊपर वीडियो बना दूँगा। तो चले गाइस अब आपसे बहुत ही जल्द मुलाकात होगी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे।